हेलो एवरीवन, आज है 14 सितंबर और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Zomato के बारे में। देखिए एक सौ चालीस रुपए के आसपास का शेयर है, लेकिन अगर देखा जाए तो आज के दिन में ये देखने में तो एक से डेढ़ परसेंट की गिरावट लग रही है, लेकिन, लेकिन आज के दिन इसका जो प्रीवियस क्लोज था वो 142 था। जब मार्केट ओपन हुआ बढ़िया रफ्तार इसने पकड़ इसने पकड़ी थी, हंसता खेलता हुआ एक सौ पचास रुपए से ऊपर निकल गया ये शेयर, 151, 152 रुपीस तक पहुंच गया ये। लेकिन एक खबर ऐसी आई जिसने एक झटके में, आप खुद देखिए, एक सौ पचास रुपए से भी ऊपर शेयर ट्रेड कर रहा था और सीधा 136 पर लाके इसको पटक दिया। तो बहुत बड़ी गिरावट इसके हाइज और लोज के बीच में देखने को मिली है। भले ही एक परसेंट की गिरावट आपको आज के दिन में देखने को मिले, लेकिन ये देखा जाए तो कम से कम 10 या 12% की गिरावट है अपने हाइज से लो के बीच में अगर हम देखें तो। तो आखिर ऐसा क्या हो गया कि शेयर इतना ज़्यादा टूट गया? बाद में संभलने की कोशिश कर रहा है, 141, 142 के आसपास ट्रेड कर रहा है, उसके बारे में चर्चा करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो खबर जैसी ही आई कि Zomato के जो को फाउंडर है Gaurav Gupta, उन्होंने भैया Zomato को अलविदा कह दिया है, रिज़ाइन कर दिया है कंपनी से। और इसी के वजह से जैसी ही ये खबर ब्रेक हुई, आज के दिन में भी 12 बजे ही ये खबर ब्रेक हुई है, जैसी ही ये खबर ब्रेक हुई एक झटके में आप देखिए शेयर तभी टूटना शुरू हुआ। 12 बजे से ही ये टूटना शुरू हुआ और टूट के बिखर गया ये शेयर। तो आप देख सकते हैं कि काफ़ी बड़ा डेवलपमेंट यहाँ पर देखने को मिला है कि, और ये मैं नहीं, मैं ये नहीं कह रहा हूँ, देखिए मनी कंट्रोल का ये आर्टिकल है और उसके अकॉर्डिंग जो है कि Zomato छोड़ने का मन बनाया है Gaurav Gupta ने। और Gupta who joined Zomato in 2015, और भैया देखा जाए तो कंपनी के चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर्स रहे 2018 में, and as a founder in 2019 he was a face of the company in the run up to the IPO. IPO के दौरान भैया ये कंपनी का फेस रहे हैं, और इतने बड़े आदमी अगर एग्जिट लेते हैं तो कहीं ना कहीं ये एक बड़ा शौक ज़रूर है। और अभी हाल फिलहाल में Zomato ने अनाउंस भी किया था कि भैया वो ग्रोसरी डिलीवरी से एग्जिट ले रहे हैं, और डेफिनेटली कहीं ना कहीं कुछ तो चल रहा है कि ये इतनी बड़ी चीज़ यहाँ पर देखने को मिली है। देखिए कंपनी के फाउंडर निकल रहे हैं, और, और ऐसा भी नहीं कि एज हो चुकी है तो चलो वो कर ले, भैया यंग है, ये बहुत यंग है, तो क्यों निकल रहे हैं हालांकि इसके बारे में अभी तक कोई पता नहीं चला है। लेकिन आप देख सकते हैं the business can potentially be large value driven for Zomato in the future, Gupta said in in last year. मतलब पिछले साल उन्होंने सारी चीज़ें बताई थी, लेकिन इस साल इन्होंने रिजाइन कर दिया।
और ये वाकई में आ, कह सकते हैं एक चौंकाने वाली खबर है। Zomato के बारे में अगर हम बात करें तो डेफिनेटली असर देखने को मिला। जब कंपनी के फाउंडर छोड़ के जाते तो वही असर देखने को मिलता है। और ये शेयर 152 रुपीज़ से टूट कर 136 रुपीज़ तक पहुंच गया, वो भी वो भी कुछ मिनटों में, कुछ मिनटों में। बाद में दोबारा रिकवरी करी है और रिकवरी देखने को मिली भी है, इस बात में कोई शक नहीं है। और आज के दिन में सात करोड़ से भी ज़्यादा का इसका वॉल्यूम ट्रेड देखने को मिला है। दिन खत्म होते होते अगर ये पंद्रह करोड़ भी पहुंच जाए तो मुझे हैरानी नहीं होगी। यहाँ पर Zomato के बारे में अगर हम बात करने जाए तो Zomato according to Money Control user 14 percent लोग बेचने की बात कर रहे हैं, 76 परसेंट लोग खरीदने की बात कर रहे हैं और 10 परसेंट लोग यहाँ पर होल्ड करने की नसीहत देते हुए नजर आ रहे हैं। कंपनी के रेवेन्यू में बढ़िया उछाल था और देखिए ये जो रेवेन्यू जो इनका इंक्रीज हुआ वो कोरोना काल में इंक्रीज हुआ है, क्योंकि देखिए रेस्टोरेंट वालों के पास और कोई रास्ता नहीं था, वो Zomato और स्विगी के ऊपर डिपेंडेंट थे क्योंकि लॉकडाउन लगे हुए थे, डिलीवरी पार्टनर्स को थोड़ी बहुत छूट ज़रूर थी और देखा जाए तो लोग भी कहीं ना कहीं खाने के लिए उन्हीं के ऊपर डिपेंडेंट थे, मतलब जो लोग अफोर्ड कर सकते हैं वही, जो बैचलर्स वगैरह जो है, ठीक है, बड़े बड़े शहरों में जो खाना घर पे बनाते नहीं हैं और बनाते हैं तो भैया रोज़ रोज़ नहीं बनाते हैं, तो डेफिनेटली उनके पास कोई ऑप्शन नहीं था और इनके ऑर्डर्स इतने बढ़ चुके हैं कि भैया बड़ी रफ्तार पकड़ी। और मैंने आपको कई बार बता चुका हूँ कि इवन कोरोना से पहले जो पर ऑर्डर रेस्टोरेंट से ये लोग चार्ज लेते थे वो चालीस से पचास रुपये का था, लेकिन कोरोना काल में इन्होंने रेस्टोरेंट से अस्सी से नब्बे रुपये पर ऑर्डर का चार्ज लेना शुरू किया था और रेस्टोरेंट वालों को देना भी पड़ रहा था क्योंकि कोई ऑप्शन नहीं था उनके पास। तो मेरे हिसाब से देखिए लॉन्ग टर्म के लिए मैं Zomato के ऊपर उतना ज़्यादा डिपेंडेंट नहीं हूँ, क्योंकि मुझे लगता है कि देखिए पिछले डेढ़ दो साल से लोग भैया बाहर रेस्टोरेंट में खाने के लिए भरे पड़े हैं, ठीक है। हालांकि अभी भी आपको रेस्टोरेंट में थोड़ी बहुत भीड़ देखने को मिल रही होगी, लोग जाते हैं बाहर खाना खाते हैं, लेकिन आने वाले समय में ये चीज़ें और होती हुई नज़र आएगी, ठीक है। लोग प्रीफर करेंगे कि भैया बाहर बैठ के खाए आराम से। अभी तो देखिए जॉब वॉब जो लोगों की वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं, लेकिन जैसे ऑफिस शुरू होंगे IT वालों के तो वो भी डेफिनेटली कहीं ना कहीं इस चीज़ों को प्रीफर करेंगे। ओवरऑल देखिए मैं Zomato को लेकर इतना कहूँ कि मुझे ये महंगा लग रहा है, ठीक है। कोटक ने अभी हाल फिलहाल में कहा था कि भैया एक सौ पचहत्तर रुपये तक जाएगा Zomato, खरीदारी करने की सलाह दी थी, अभी दो दिन पहले ही मैंने वीडियो बनाया था, लेकिन साथ साथ में मैंने ये भी कहा था कि देखो मुझे इतना भरोसा नहीं, मुझे ये शेयर महंगा लग रहा है। मुझे लगता है कि Zomato खरीदने का मौका एक सौ चौबीस, एक सौ पच्चीस रुपये के आसपास हो सकता है, क्योंकि वहाँ पर एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के तौर पर वो लेवल जो है वो काम कर रहा है, ठीक है। आप देखिए यहाँ पर एक सौ चौबीस, एक सौ छब्बीस का जो लेवल है वो एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के तौर पर काम कर रहा है, वो उससे नीचे ये टूटा नहीं है, तो वहाँ पर एक मौका हो सकता है। लेकिन अभी भी जो टॉप ऑफिशियल्स रिज़ाइन करके गए हैं तो उसका क्या इम्पैक्ट पड़ने वाला है, तो वो चीज़ पहले देखनी होगी, उसको पहले इवेल्युएट करना पड़ेगा। तो अभी तो भैया ना खरीदारी करने की सलाह है यहाँ पर, अभी वेट एंड वॉच का सिलसिला अपनाना चाहिए। और तो और अभी तो देखा जाए तो 75% एनालिस्ट खरीदने की भी सलाह यहाँ पर देते हुए नजर आ रही है। देखिए Zomato में ये नहीं कह रहा हूँ कि कंपनी बर्बाद हो जाएगी, लेकिन जिस सेगमेंट में कंपनी काम करती है उस सेगमेंट में आने वाले समय में कंपटीशन बढ़ने वाली है। स्विगी ऑलरेडी काफ़ी बड़ी टक्कर दे ही रहा है, लेकिन साथ साथ देखें तो अमेजॉन भी यहाँ पर कूद चुका है, अमेजॉन भी कूद चुका है यहाँ पर। हालांकि बेंगलुरु में तो स्टार्ट भी हो चुकी है डिलीवरी वगैरह, लेकिन आने वाले समय में और बड़े प्लेयर्स भी आपको आते हुए नजर आ सकते हैं। Zomato डेफिनेटली डोमिनेट करेगा, सबको डोमिनेट करेगा, लेकिन कोरोना के बाद का क्या माइंडसेट रहेगा लोगों का, ये एक देखने वाली बात होगी। और देखिए कंपनी प्रॉफिट में नहीं है, कंपनी जब से आई है तब से लॉस में है। और देखिए भले ही रेवेन्यू बढ़े हैं लेकिन उससे ज़्यादा इनके लॉसेस बढ़े हैं, तो जो मेरे हिसाब से उतनी पॉजिटिव चीज़ मैं इसको नहीं मानूंगा। 2450 करोड़ का लॉस इनको 2020 के फाइनेंशियल ईयर में हुआ है, 21 में भी 885 करोड़ का लॉस हुआ, तो लॉसेस बड़े हैं इनके, काफ़ी बड़े ये लॉसेस हैं। ओवरऑल मैं इतना ही कहूँगा कि आज की ये खबर है, Zomato के को फाउंडर Gaurav Gupta भैया रिज़ाइन कर रहे हैं कंपनी से, और हालांकि मनी कंट्रोल की ये खबर है, अभी तक ऑफिशियल स्टेटमेंट आया है कि नहीं ये अभी तक मुझे पता नहीं है, लेकिन अगेन मैं इतना ही कहूँगा कि अगर ये सच है तो कहीं ना कहीं शेयर को तोड़ने का काम करेगी, जो सेंटिमेंट है वो यहाँ से हर्ट होता हुआ लग सकता है लोगों का। अगेन खरीदारी करने की सलाह नहीं है, मौके 124 के आसपास ज़रूर बन रहे हैं इसके, इसमें भी कोई शक नहीं है, लेकिन इस चीज़ों को दोबारा इवेल्युएट उस लेवल पर किया जाएगा, उसके बाद ही पोजीशन बनाने की ज़रूरत है। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा, पसंद आया हो तो लाइक कर, शेयर कर, चैनल पर अगर पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, और Zomato के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख कर बता सकते हैं। Thank you.